अस्सलाम वालेकुम, Mehak vlog and recipe में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे Shahi Tukda. तो यहाँ पर जो है मैंने ब्रेड ले लिया है। तो ब्रेड के भी टुकड़े जो है वो करने के, तो मैं बताऊंगी कि किस तरीके से जो है ब्रेड को कटिंग करना है। और यहाँ पर जो है भुनी हुई जो सेवें होती है वो मार्केट में आराम से मिल जाती है। तो यहाँ पर मैंने सेवें ही ले ली है। यहाँ पर जो है मिल्क मेड का डब्बा ले लिया है मैंने। मैंने इसे मतलब मम्मी ने जो है इसे पहले यूज़ कर चुके थे, तो ये आधा, आधे से आधा डब्बा है ये मिल्क मेड का जो अभी यूज़ होने वाला है। तो मैं यहाँ पर मिल्क मेड का जो है डब्बा जो है वो ले ली हूँ। उसके बाद में मैंने ले लिया है कलर, फूड कलर जो होता है वो ले लिया है मैंने। दो चुटकी, जैसे हम चुटकी लेते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ, तो ऐसे हमने दो चुटकी जो है हमने फूड कलर जो है हमने वो ले लिया है। यहाँ पर जो है मैंने छः इलायची लिया था, इलायची को अच्छे तरीके से मैंने कूट लिया। यहाँ पर मैंने छः इलायची का जो पाउडर है मैंने वो यहाँ पर जो है बना दिया है। और यहाँ पर जो है मैंने एक चम्मच भर के कस्टर्ड पाउडर जो है मैंने वो ले लिया है। मैंने अपने मेजरमेंट के हिसाब से सारा जो है सामान वो सब ले लिया है। यहाँ पर जो है मैंने काजू और बादाम को इस तरीके से बारीक बारीक जो है मैंने कटिंग कर दिया है। बारीक बारीक हम चॉप कर देंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने अपने मेजरमेंट के हिसाब से सारे जो है सामान जो है वो मैंने ले लिया है। तो ऐसा है। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम की बारीक बारीक कटिंग कर दी हुई है, वो मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पर जो है मैंने शक्कर ले लिया है। तो यहाँ पर मैंने शक्कर का चम्मच जो है वो भी ले लिया है। वो मैं आपको बताऊंगी कि मैंने शक्कर इकट्ठा ले लिया है, तो मैं आपको बता दूंगी जब मैं एक एक चीज़ में डालूंगी तो किस में कितना जो हमें मेजरमेंट के हिसाब से जो है हमें डालना है। तो अब इसके आगे का क्या प्रोसेस है वो भी अभी आपको बताती हूँ। आज आपको अम्मी नहीं, आज आपको मैं recipe दे रही हूँ। तो चलिए फिर अभी इसके आगे का प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले जो हम ब्रेड की जो है वो कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से जो है ब्रेड की जो है मैं कटिंग कर दे रही हूँ। तो हम सारे ब्रेड को जो है इसी तरीके से जो है कटिंग कर लेंगे। आप भी इस तरीके से कटिंग कर लेना इस शेप से। तो ऐसा, तो यहाँ पर जो है मेरे सारे ब्रेड कटिंग हो गए। प्लेट में जो है अब मैं सारे ब्रेड को रख दूँगी। तो ब्रेड तो अपनी कटिंग हो गई है। अभी इसके आगे का क्या प्रोसेस है वो भी अभी आपको मैं बताती हूँ। तो यहाँ पर अभी हम बिस्मिल्लाह बोल के गैस को जो है हम चालू कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच जो शक्कर ले लिया है चाशनी बनाने के लिए। तीन चम्मच शक्कर लेंगे और यहाँ पे एक कप जो है हम पानी ले लेंगे। सारी मिट्टी की क्वांटिटी जो है अच्छे मतलब बराबर होनी चाहिए, क्योंकि मिट्टा थोड़ा ज़्यादा भी कम नहीं होना चाहिए। आप जिस हिसाब से बना रहे हैं आप उस हिसाब से जो है मिट्टी की क्वांटिटी रख देना शक्कर की। तो ऐसा है, अभी हम इसको ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे ना ज़्यादा गाढ़ा करेंगे। हम जो है चाशनी को जो है मीडियम रखेंगे, मीडियम इसमें हम पकाएंगे। तो यहाँ पर अभी मैं आपको नज़दीक से दिखा रही थी।
तभी हमारी जो चाशनी अभी पूरी तरीके से पकी नहीं है, तभी पकना बाकी है। यहाँ पर हम अभी चाशनी को देखेंगे तो चाशनी को भी मैं चेक कर रही हूँ। तो अपनी जो चाशनी है ना ही पतली है ना गाढ़ी है, एकदम मीडियम, एकदम परफेक्ट अपनी जो चाशनी है वो बन गई है। अभी मैं करती हूँ गैस को बंद। तो हमारी चाशनी बन के जो है रेडी हो गई है। अभी हम करेंगे हमारा दूसरा प्रोसेस। तो दूसरा प्रोसेस है अभी अपना। तो अभी हम जो है घी मतलब ब्रेड में जो है हल्का हल्का घी लगाएँगे और ब्रेड को जो है हल्का हल्का फ्राई करेंगे। ज़्यादा एकदम ब्रेड को हम कड़क नहीं करेंगे, हल्का हल्का जो है हम घी लगा के ब्रेड को फ्राई करेंगे। तो ऐसा है, यहाँ पर हम आगे पीछे दोनों तरफ जो है हम ब्रेड लगा, ब्रेड पे जो है घी लगा देंगे। तो आप ये लोग ये recipe ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने ये recipe ट्राई किए है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसी बनी है। तो यहाँ पर जो है मैं सारे ब्रेड को जो है आगे पीछे घी लगा के हल्का जो है ब्राउन करूँगी, ज़्यादा कड़क नहीं करना है हमें, तो ऐसा है। तो यहाँ पर मैंने सारे ब्रेड को घी लगा दिया था, तो अभी हम मैं इसे पलटी कर दूँगी। जब सारे को लगा रही थी, यहाँ पे देखिए कि मतलब हल्का ही ब्राउन ब्राउन हो गया है। तो ऐसा तो मैं सारे ब्रेड को जो है मैं पलटी कर दे रही हूँ। हमें एकदम ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है, जैसे एकदम ब्राउन ब्राउन दिखे, एकदम डार्क ब्राउन, हल्का हल्का ही करना है ना, ज़्यादा हमें ब्राउन ब्रेड को जो है कड़क करना है। तो ऐसा है। तो मैं ब्रेड को जो है आगे पीछे करके देख रही हूँ, चेक कर रही हूँ कि मतलब जिधर से हल्का मतलब वाइट वाइट दिख रहा है तो थोड़ा ब्राउन कर दे रही हूँ। तो ऐसा बहुत ही अच्छा बनाता है Shahi Tukda, आप ज़रूर ट्राई करें। मम्मी को बहुत पसंद आया था। तो ऐसा तो अभी हम जो है सारे ब्रेड को निकाल देंगे, क्योंकि ब्रेड जो है हमारा हो गया है, तो मैं सारे ब्रेड को भी निकाल दूँगी। तो यहाँ पर जो है हमारा ब्रेड हमने हल्का ब्राउन जो है मतलब फ्राई जो है वो हमने कर दिया है। तो अभी हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो मैंने गैस को चालू कर दिया, मैंने गैस तभी बंद कर दी थी इस वजह से। फिर अब मैंने गैस को चालू करके कढ़ाई जो है मैंने वो रख दिया। अभी हम इसमें डालेंगे घी। तो मैंने घी जो है सेवे की क्वांटिटी के हिसाब से तीन चम्मच जो है मैंने घी डाल दिया है। आप जिस क्वांटिटी के हिसाब से बना रहे हैं तो आप ऊपर नीचे मतलब करके आप जो है डाल देना घी को। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच घी डाल दिया। उसके बाद में हम जो है सेवे डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं सेवे डाल दे रही हूँ। सेवे डालने के बाद अभी हम चम्मच की मदद से घी में जो है सेवे को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, मतलब ऊपर नीचे जो है सेवे को करेंगे। सेवे को हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि भुनी हुई ही सेवे रहती है।
उसके बाद में मैंने इसे अच्छे तरीके से मतलब घी में ये कर दिया। उसके बाद में हमने फूड कलर जो है दो चुटकी हमने लिया था, वो हमने डाल दिया। उसके बाद में हम इसको अच्छे तरीके से फूड कलर डालने के बाद हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है कि मतलब एक जगह जो हमारा फूड कलर जम ना जाए, अच्छे तरीके से पूरी सेवे में मिक्स हो जाए कि मतलब सेवे का जो कलर है वो भी अच्छा है और खाने में भी हमें और टेस्टी और अच्छा लगे। तो ऐसा है। फूड कलर डालने के बाद अब भी मैं डाल रही हूँ इसके अंदर शक्कर। तो शक्कर मैं डाल रही हूँ अभी। तो मैंने शक्कर जो है डाला, तीन चम्मच जो है मैंने ये शक्कर डाल दिया है। आपने मेरा चम्मच देखे होंगे तो मैंने तीन चम्मच शक्कर डाल दिया है। तीन चम्मच शक्कर डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे कि हमारी शक्कर जो है वो तो पिघले भी मतलब थोड़ी थोड़ी। तो ऐसा आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा प्लीज़। तभी हम इसे अच्छे तरीके से जो है सेवई को शक्कर में अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं। मैं इस मैं चलाते ही जा रही थी, नीचे रख नहीं रही थी, अगर रख देंगे तो चिपक जाएगी इस वजह से। तो हमें अच्छे तरीके से इसे मिक्स करते ही रहना है, मतलब हाथ को हमें चलाते ही रहना है। तो यहाँ पे जो है हमारा सेवई का जो प्रोसेस है वो हो गया है। तो हम सेवई को हटा देंगे। उसके बाद में अब जो है मैंने रख दिया पेन पेन, जिस पेन पेन में मैंने ब्रेड को जो है मैंने फ्राई किया था वही पेन पेन मैंने रख दिया है। उसके बाद मैंने लिया है दूध, पाव लीटर से थोड़ा ऊपर जो है दूध था, तो अब हम दूध दूध जो है वो डाल देंगे। डेगची में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया था और दूध को जो डाल दिया था, मेरे पाव लीटर से थोड़ा जो है ऊपर दूध था, तो ऐसा। तो अभी हम इसको हल्का हल्का जो है उबाल आने देंगे, तो ऐसा है। तो यहाँ पर जो है उबाल आ गया है। तो अभी हम इसमें डालेंगे मिल्क मेड। मैंने आपको बताया था आधा मतलब आधे डब्बे से आधा था मिल्क मेड, तो यहाँ पर हमें मिल्क मेड डाल दिए। तो मिल्क मेड थोड़ा जम गया था क्योंकि फ्रिज में था, मैंने इसे निकाल के कब का रख दिया था। तो अभी मैं इसे चम्मच की मदद से जो ये कर दे रही हूँ मिल्क मेड को, पिघल जाएगा वो। तो ऐसा। उसके बाद में यहाँ पर जो है दो चम्मच शक्कर है, तो हमने दो चम्मच शक्कर डाल दिया। चम्मच की मदद से अभी हम मिक्स करेंगे। और हमें साइड साइड में जो है मलाई जमती है वो भी हमें निकाल देना है, मलाई हमें जो है जमने नहीं देना है। तो ऐसा अभी हम डाल देंगे इसके अंदर इलायची पाउडर। मैंने आपको बताया था कि छः इलायची ली थी, उसकी हमने पाउडर बना दी। तो यहाँ पर इलायची पाउडर डाल देंगे हम। हमें जो है साइड में जो है मलाई जमने नहीं देना है और चम्मच की मदद से हल्का हल्का हमें दूध को हिलाते भी रहना है। उसके बाद में अभी मैंने डाल दिया इसके अंदर कस्टर्ड कस्टर्ड पाउडर। तो मैंने थोड़ा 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 डालते गया, कस्टर्ड पाउडर डालते गई और उसे मिक्स करते ही रहना है हमें। मतलब कस्टर्ड पाउडर एक हाथ से डालते रहना और मिक्स करते रहना है। हमें गुठली जो है वो हमें कस्टर्ड पाउडर की जमने नहीं देना है, इसलिए आप लोग ध्यान रखना, आप लोग गुठली जमने नहीं देना।
तो मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स करती गई और यहाँ पे आ, मैं आपको एक बात बताती हूँ। जैसे मतलब अपना जो हम जो दूध है वो थोड़ा गाढ़ा होने लग जाएगा तो समझ जाने के कि मतलब पक गया है ऐसा। मतलब पतला रहेगा तो समझ जाना पका नहीं, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो समझ जाना कि मतलब वो जो दूध है वो पक गया है। तो ऐसा यहाँ पर जो है अच्छे तरीके से उबल भी मतलब खौल भी रहा है दूध और बहुत ही अच्छे तरीके से जो है मैं मिक्स करती रह रही हूँ। थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो हमें गैस को बंद कर देना है मतलब एग्जैक्ट तरीके से वो पक गया है। और हमें साइड साइड में मलाई बिल्कुल भी जमा नहीं होने देनी है क्योंकि मलाई जम जाती है इस वजह से। तो यहाँ पे देखिए ये दूध जो है कितने अच्छे तरीके से खौल रहा है और मैं उसे अच्छे तरीके से मिक्स करती ही रह रही हूँ। थोड़ी सी मेहनत लगती है पर बहुत ही यमी और बहुत ही डिलीशियस जो है recipe बनती है। तो यहाँ पे दूध भी अच्छा खौल रहा है और मैं इसे अच्छे तरीके से जो है मिक्स करती रह रही हूँ। थोड़ा मिक्स हमें इसमें जो है मिक्स बहुत करना पड़ता है, बस ऐसा है, थोड़ा साइड साइड में मलाई जमने नहीं देनी पड़ती है, बस इतना ही है। तो तो मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स करती रह रही हूँ, करती रह रही हूँ। तो ऐसा अगर मैं थोड़ा बीच बीच में अटक जा रही हूँ तो आप लोग मेरी बात को समझ जाना क्योंकि मैं थोड़ी बीच बीच में अटक जा रही हूँ इस वजह से। तो यहाँ पर जो है मैं कर रही हूँ गैस को बंद क्योंकि अपना जो है बन गया है ये। अभी इसके बाद में मैंने यहाँ पर जो है गोल प्लेट ले लिया है। अभी हम जो है लेयर लगाएँगे तो यहाँ पर मैंने सेवई है। सेवई की हम जो है सबसे पहले लेयर लगाएँगे। अभी हमारा लास्ट प्रोसेस है। तो यहाँ पे मैं सेवई को जो है प्लेट में चारों तरफ़ हमें अच्छे तरीके से जो है सेवई की लेयर लगा देनी है। तो मैं चम्मच की मदद से यहाँ पे सेवई की इस तरीके से लेयर जो है वो मैं लगा दे रही हूँ। एक भी कोना छूटना नहीं चाहिए मतलब अच्छे तरीके से सेवई पूरी जो प्लेट में वो बैठ जानी चाहिए पूरी सेवें। तो यहाँ पे सेवें मैं अच्छे तरीके से लगा दे रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने सेवें पूरी लगा दी मतलब एक लेयर जो है अपना कंप्लीट हो गया है। उसके बाद में जो है हम अब ब्रेड रख देंगे। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से कुछ जो है ब्रेड रख दे रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ब्रेड रख दी। आप लोग भी सेम ऐसे ही प्रोसेस बनाना तो आपका भी Shahi Tukda है जो ऐसे ही बनेगा। और आप लोग अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करना Shahi Tukda. और उसके बाद में हमने बनाया था चाशनी। तो चाशनी जो है हमें ज़्यादा भी जो है ब्रेड को एकदम भीगा नहीं देना है चाशनी में, हल्का हल्का ही हमें जो है डालना है, ज़्यादा आप लोग भीगा नहीं देना। और सेवे पे मत डालना आप लोग चाशनी, सिर्फ ब्रेड पे ही हमें चाशनी डालनी है, वो भी थोड़ी थोड़ी हमें डालनी है, ज़्यादा नहीं तो नहीं तो एकदम ही ब्रेड जो है हमारा भीग जाएगा। तो ऐसा तो एक एक चम्मच जो है आप लोग चाशनी जो है वो डाल देना। तो ऐसा है तो मैं यहाँ पर जो है चम्मच से मैं चाशनी जो है वो डाल दे रही हूँ। तो मैंने सारे ब्रेड पे जो है चाशनी डाल दिया।
तो यहाँ पर जो है हमने पूरे ब्रेड पे जो है चाशनी डाल दिया एक एक चम्मच। उसके बाद में हमारा ये प्रोसेस हुआ, उसके बाद में हमारा दूसरा प्रोसेस है। तो यहाँ पर जो हमने मतलब दूध को जो है पकाया मतलब पकाया था, वही बोल दो मुझे थोड़ा बहुत बोलने नहीं आता तो इस वजह से। तो अभी हम उसे डाल देंगे। यहाँ पर हमें अच्छे तरीके से जो है ब्रेड पे डाल देना है। थोड़ा बहुत अगर हम सेवे पे भी डालेंगे तब भी चलेगा। तो यहाँ पर मैं ब्रेड पे भी डाल रही हूँ और यहाँ पर सेवे पे भी डाल दूँगी। तो यहाँ पर मैं जो है वो दूध जो है ब्रेड पे डाल दे रही हूँ। तो ऐसा है। तो मैं तो ऐसे ही Shahi Tukda बनाती हूँ। तो आप लोग बोलना मत कि Shahi Tukda ऐसा बनता है वैसा बनता है, क्योंकि हमारे इधर ऐसे ही बनता है Shahi Tukda, तो ऐसा है और मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है पूरा जो दूध है वो वहाँ ब्रेड पे और सेवे पे जो है मैंने डाल दिया। तो ऐसा, तो यहाँ पे मैं अच्छे तरीके से जो है पूरा जो है दूध मैंने पूरा देखिए पूरा मैंने डाल दिया ब्रेड पे भी और जो है थोड़ा बहुत सेवे पे भी मैंने डाल दिया। तो ये प्रोसेस भी जो है हमारा हो गया है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मैंने बारीक काजू और बादाम उसे कटिंग कर दिया है। अगर आपके पास पिस्ता है तो आप लोग पिस्ता भी जो है वो भी डाल सकते हैं बारीक कटिंग करके, पर मैंने जो है पिस्ता नहीं डाला क्योंकि पिस्ता नहीं था हमारे पास, तो मैंने काजू बादाम जो है वो डाल दिया है। तो यहाँ पर हमारा जो लास्ट है प्रोसेस वो काजू बादाम का, तो वो भी हो गया। अब जो है हम इसे फ्रिज में जो है सेट करने रखेंगे आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पर हमें मुझे फ्रिज खोल के दिए और मैंने यहाँ पे शाही टुकड़े को फ्रिज में रख दिया आधे घंटे के लिए। तो आधा घंटा हमारा हो गया है। तो चलिए अभी हम अपने शाही टुकड़े को देखते हैं कि, कि तो माशाअल्लाह हमारा Shahi Tukda बहुत ही अच्छा रेडी हो गया है। तो माशाअल्लाह हमारा Shahi Tukda ready हो गया है। तो आइए आप लोग भी बिस्मिल्लाह करने के लिए। तो Shahi Tukda अपना रेडी हो गया है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में लिखना कैसा बना है। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जब तक के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।